ओम्गंगंगंपताए नामः ओम्गंगंपताए नामः मा पार्वती और देवाधी देव भगवान शिव के प्यारे देवों के राजा गणों के महाराजा श्री गजानन महाराज जिनको अपने पिता भगवान भोले नात से ये वरदान प्राप्त है कि किसी कार के आरंध होने पर सबसे पहले यदि आपका वंदन पूजन नहीं तो वो कार संपूर्ण नहीं होगा इसलिए सबसे पहले आपका अर्चन अती आवश्यक है इसलिए भगवान गणेश प्रतमेश कहलाते हैं रिशिमुनी नर्नारी यहां तक की देवता भी किसी कार का शुभारंब करने के समय सर्व प्रतम गणेश जी की पूजा करते हैं त ताकि उनका कार सफल और संपूर्ण हो सके भगवान शिरी गणेशी महराज जो रिध्धि और सिध्धि के स्वामी हैं रिध्धि और सिध्धि जिनके हर आदेश का पालन करती हैं इसलिए इनकी महिमा से सभी काज सिध्ध हो जाते हैं सत्य तो ये भी है कि कजानन महराज के पुत्र, शुभ और लाब अपने पिता के आदेश का पालन करते हुए, पिता श्री के सभी साधकों को सदैव लाभ प्रदान करते हैं। ऐसे भक्तों के समीर हानि तो कभी आही नहीं सकती। तो आईए भगवान गणेश महराजी का आवाहन करते हैं वे अपने सभी कारियों को सम्पूर्ण करें जैगन पत्ति सदु गुण सदन कपिवर वदन कृपाल विघन हरण मंगल करण जै जै गिर जालाल जै जै गिर जालाल जै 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 गणपति गण राजू मंगल भरण करण शुभ काजू जै गज बदन सदन सुखदाता विश्व विनायक बोत्ति विधाता वक्र तुन्द शुचे शुन्द सुहावन तिलक त्रिपुंद भाल मन भावन राजित मली मुक्तन उर्माला स्वर्ण मुकुट शिर नयन विशाला पुस्तक पाणि कुठार त्रिशूलं मुदक भोग सोगंधित पूलं सुन्दर पीतां वर्तन साजित चरण पादो कामोनी मन राजित धन शिव सोवन शडानन व्राता गौरी ललन विश्व विक्याता रेधे से धितव चावर डुलावे मोशक वाहन सोहत द्वारे कहो जनम शुभ कथा तुमारी अतिशु चिपावन मंगल कारी एक समय गिरी राज कुमारी पुत्र हे तु तप की ना भारी धायो यग्य जब कूर्ण अनूपा तब पहुच्यों तुम धरी द्विज रूपा अति थी जान के गौरी सुखारी बहु बिधी सेवा करी तुमारी अति प्रसन है तुम वर दीना मा तो पोत्र हित जो तप की मा मिला ही पोत्र तुही बोधि विशाला बिना गल्भ धारण यही काला गड़नायक गुण ज्यान निधाना पोजित प्रथम रूप भगवाना अस कहीं अंतर धान रूप है पलना पर वालक स्वरूप है बनिश शुरुदन जब ही तुम ठाना लखी मुख सुख नहीं गौरी समाना सकल मगन सुख मंगल गावई नभते सुरन सोमन वर्शावई शंभु ओ मां बहु दान लुटावई सुर्मु निजन सुत देखन आवई लखी अति आनंद मंगल साजा देखन भी आए शनी राजा निज अव गुण गुण शनी मन माही बालक देखन चाहत नाही गिर जा कचु मन भेद बढ़ायो उत्सब मोर नशनी तुही भायो कहन लगे शनी मन सकु चाही काकरी हाँ शिशु मोही दिखाई नहीं विश्वास उमाँ कर भायाँ शनी सो बालक देखन कयाँ पड़त ही शनी द्रुग कोण प्रकाशा बालक शिर उड़ी गयो आकाशा गिर जा गिरी विकल है धर्णी सो दुख दशा गयो नहीं वर्णी हाहा कार मचयो कहला आशा शनी कीनो लखी सुत को नाशा तुरत गरुण चड़ी विश्ण सिधाए काटी चक्र सोगज शिर लाए बालक के धड़ उपर धार्यों प्राण मंत्र पढ़ शंकर डार्यों नाम गणेश शंभू तब कीने प्रथम बोज्य बुधि निधि वर दीने बुधि परिक्षा जब शिव कीना प्रित्वी की प्रदिक्ष ना लीना चले शडानन भर में भूलाई रची बैठे तुम बुधि उपाई चरण मातु पितु के धरलीने तिन के साथ प्रदक्ष न कीने धनी गणेश कही शिव ही आरेशे नभुते सुरन सो मन बहो बरसे तुम्हरी महीमा बुधि बढाई शेश सहस मुख सकेन गाई मैं मतिहीन मलीन दुकारी करा हूं कौन विधी बिनै तुम्हारी भजत राम सुन्दर प्रभुदासा लख प्रयाग ककरा दुरवासा अब प्रभुदया दीन पर कीजे अपनी शक्ति भक्ति कुछ दीजे श्री गणिश यह चालीसा पाठ करे धर ध्यान नित नव मंगल ग्रिय बसे लहे जगत सम्मान संबत अपन सहस्त्र दश रिश पंचमी दिनेश पूरण चालीसा भयो मंगल मूर्ति गणिश अब अपन से सम्मान अब झालीस यह वडन जाओ तोउ झालीस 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 झालीस